ओम शांति। आवाज़ की दुनिया से निकालकर शांति का सागर हम आत्माओं को ऐसी नॉलेज देते हैं जो शांति में रहकर पढ़नी है। ऐसी नॉलेज जो हमें शांति के घर ले जाती है और ऐसी राजधानी में ले जाती जहाँ सुख और शांति भरपूर है। तो आइए रिवाइज़ करते हैं आज के 2 मार्च 2024 के मधुर महावाक्यों को। इस नॉलेज के विषय में बाबा ने क्या बताया? इसमें कुछ बोलना नहीं है। ये नॉलेज बिल्कुल शांति की है। शांति के सागर बाप को याद करते रहना है। उन्नति का आधार क्या है? एक बाप से सच्चा प्यार, सच्चा सच्चा चार्ट रखो, बाप से कोई बात छिपाओ नहीं, आत्माभिमानी बन खुद को सुधारते जाओ। किस मुख्य चित्र में सब धर्म आ जाते हैं? त्रिमूर्ति गोला। किस बात को भूल जाने से हम तमो प्रधान बनते हैं? हमारी आत्मा का बाप एक शिव है, उनसे ही वर्षा मिलता है। हम सब आपस में ब्रदर्स हैं। विकारी कैसे बनते हैं? माया से हार कर। Aaj ki Murli के अनुसार कॉन्ट्रास्ट की बातें इस प्रकार हैं। आत्मा अविनाशी है, देह विनाशी है। सत का संग है एक, बाकी सब है कुसंग। इस समय सब दुखी हैं, सतयुग में सब सुखी हैं। हम पवित्र सतयुग के मालिक थे, अभी गिरकर गंदे बन गए हैं। भक्ति में बहुत आवाज़ करते, इस नॉलेज में बहुत शांति है। अलफ को जानने से सब कुछ जान जाते, अलफ को न जानने से कुछ भी समझ नहीं सकते। कुछ बातों के लिए बाबा ने कहा ऐसा क्यों है? नज़दीक रहते भी उन्नति नहीं होती क्योंकि लव की कमी है। इस योग को अग्नि कहा जाता है क्योंकि इससे विकर्म विनाश होते हैं। सर्व संबंधों से स्मृति स्वरूप बनना है क्योंकि जहाँ सर्व है वहाँ संपन्नता है। आत्माभिमानी बनना है क्योंकि देही अभिमानी बनने से माया धोखा देती है। दूसरों को ज्ञान सुनाने से तीर नहीं लगता क्योंकि खुद याद की यात्रा पर नहीं रहते। क्या होने से क्या होता है? बाप को जानने से सब कुछ जान जाते, खुद योग में न रहने से दूसरों को कह नहीं सकेंगे। अपने को आत्मा समझने से आंखें सिविल बनती, देही अभिमानी अवस्था में न रहने से आंखें क्रिमिनल रहती। बाप समान अव्यक्त रूपधारी बन प्रकृति के हर दृश्य को देखने से हलचल में नहीं आते। अन्य आत्माओं को तीर कब लगता है? जब देही अभिमानी रहते, जब अंदर में खुशी रहती, जब खुद याद की यात्रा पर रहते।
शिव बाबा को याद करने से क्या फ़ायदे होते? पाप कटते, पावन बनते, कल्याण होता, सतो प्रधान बनते, विकर्म विनाश होते, मुक्ति जीवन मुक्ति पाते, शिक्षाओं की धारणा होती। हमें किन बातों की धारणा करनी है? बहुत कम बोलना है, गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र बनना है, ज्ञान तलवार में योग का जौहर भरना है, याद की यात्रा का सच्चा चार्ट रखना है, बीती सो बीती कर पहले स्वयं को सुधारना है, आत्माभिमानी बनने की बहुत प्रैक्टिस करनी है, अंदरूनी बाप की याद की खुशी में रहकर दूसरों को बाप का परिचय देना है, सबको एक बाप की महिमा सुनानी है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। बाबा ने आज हम बच्चों को आत्म अभिमानी बनने की प्रैक्टिस बहुत अधिक करने की शिक्षा दी है, जिस पर हम अटेंशन देंगे और साथ ही साथ हमें स्वयं को सुधारने पर ध्यान देना है, दूसरों को नहीं देखना और अपनी वाचा पर भी अटेंशन देना है। ओम शांति।